ओम शांति। आज 24 अगस्त 2021 है और Aaj ki Murli में बाबा ने हम बच्चों को कहा कि हम बच्चों को ज्ञान का बल और पवित्रता का बल जमा करना है। आज बाबा ने हमें Vardan दिया है, अपने असली संस्कारों को इमर्ज कर सदा हर्षित रहने वाले ज्ञान स्वरूप भव। ज्ञान स्वरूप भव और ज्ञानी दोनों में थोड़ा अंतर है। हम ज्ञान सुनते हैं, ज्ञान बांटते भी हैं, लेकिन यदि वो ज्ञान हमारे जीवन में प्रैक्टिकल में न दिखाई दे तो उसे ज्ञान स्वरूप नहीं कहा जाएगा। कई बार कहा जाता है कि ये तो ज्ञान सुनते हैं, लेकिन फिर भी इनके अंदर उदासी है, फिर भी इनके अंदर क्रोध है या चिड़चिड़ापन है। क्या ठीक रीति से ज्ञान नहीं सुना? ज्ञान तो सुना, लेकिन उसका स्वरूप नहीं बने। ज्ञान स्वरूप की निशानी होगी हर्षित मुख, वो सदा खुश रहेंगे, क्योंकि खुशी तब आती है जब हम अपने असली संस्कार को इमर्ज करते हैं। बाबा ने आज हम बच्चों को कहा कि ब्राह्मण जीवन का असली संस्कार ही है हर्षित रहना, सदा खुशी में रहना, खुशी के झूलों में झूलते रहना। और खुशी का आधार, हर्षित रहने का आधार है ज्ञान का सिमरण करना। यदि हम पास्ट की बातों को सोचते हैं, कमी कमजोरी को सोचते हैं, पर चिंतन करते हैं, तो चेहरा मुरझा जाएगा। लेकिन जब हम ज्ञान का सिमरण करते हैं, बाबा की मुरली का सिमरण करते हैं, बाबा को याद करते हैं, तो चेहरा खिल जाता है, दिखाई देता है कि ये हर्षित हैं। तो हमें अपने ओरिजिनल संस्कारों को इमर्ज करना है। आत्मा के ओरिजिनल संस्कार, हमारे दैवी गुण, ये हमारी अपनी चीज़ है। जो भी कमी कमज़ोरी है वो माया की प्रॉपर्टी है। हम अपनी ऑलमाइटी अथॉरिटी की पोजीशन में स्थित हो जाएं और पुराने संस्कारों को पीठ दे दें तो कोई भी प्रकार के वेस्ट, नेगेटिव बातें हमारे सामने आ ही नहीं सकती। तो आज सारा दिन हम देखें कि हमारी खुशी न जाए, हम ज्ञान स्वरूप दिखाई दें, हर्षित रहें और इसके लिए अपने ओरिजिनल संस्कारों को सदा इमर्ज रखें। ओम शांति।